ईमानदारी का इनाम। हिंदी कहानी। बहुत समय पहले की बात है। किसी गांव में बाबूलाल नाम का एक पेंटर रहता था। वो बहुत ईमानदार था, लेकिन बहुत गरीब होने के कारण वह घर घर जाकर पेंट का काम किया करता था। उसकी आमदनी बहुत ही कम थी। बहुत मुश्किल से वह अपने घर का गुजारा चलाता था। पूरा दिन मेहनत करने के बाद भी वो सिर्फ दो वक्त की रोटी ही जुटा पाता था। वह हमेशा चाहता था कि उसे कोई अच्छा काम मिल जाए, कोई बड़ा काम मिल जाए, जिससे उसकी अच्छी आमदनी हो। पर वो छोटा काम भी बड़े ही मेहनत के साथ करता था, लगन और ईमानदारी से करता था। एक दिन गांव के ज़मींदार ने उसको बुलाया और कहा, सुनो बाबूलाल, मैंने तुम्हें यहाँ एक ज़रूरी काम के लिए बुलाया है, क्या तुम वो काम करोगे? बाबूलाल ने कहा, जी हुज़ूर, ज़रूर करूँगा, बताइए क्या काम है? ज़मींदार ने कहा, मैं चाहता हूँ तुम मेरे नाव पर पेंट कर दो और ये काम आज ही हो जाना चाहिए। बाबूलाल ने कहा, जी हुजूर, ये काम मैं आज ही पूरा कर दूँगा। सामान लेकर बाबूलाल वहाँ पर आता है और नाव को रंगना शुरू कर देता है। जब बाबूलाल नाव को पेंट कर रहा था तो उसने नाव में एक छेद देखा और उसने सोचा, अगर इसे ऐसे ही पेंट कर दिया जाएगा तो ये नाव डूब जाएगी। ऐसा सोचकर वो छेद को भर देता है और काफ़ी समय मेहनत करके वो छेद को एकदम ठीक कर देता है और फिर नाव को पेंट कर देता है। फिर ज़मींदार के पास जाता है और कहता है, हुज़ूर, नाव का काम पूरा हो गया, आप आकर देख लीजिए। फिर वो दोनों नदी के किनारे जाते हैं। नाव को देखकर ज़मींदार बोलता है, अरे वाह बाबूलाल, तुमने तो बहुत अच्छा काम किया है। ऐसा करो, तुम कल सुबह आकर अपने पैसे ले जाना। उ, उसके बाद वे दोनों अपने घर चले जाते हैं। अगले दिन ज़मींदार को अपने परिवार के साथ घूमने जाना होता है। वह नदी पर उसी नाव पर घूमने जाते हैं। शाम को ज़मींदार का नौकर रामू, जो उसकी नाव को की देखभाल भी करता था, छुट्टी से वापस आता है और परिवार को घर पर ना देखकर ज़मींदार से परिवार वाले के बारे में पूछता है। ज़मींदार उसे सारी बात बताता है। ज़मींदार बात सुनकर रामू चिंता में पड़ जाता है। उसे चिंतित देखकर ज़मींदार पूछता है, क्या हुआ रामू, ये बात सुनकर चिंतित क्यों हुए?
रामू बोल, कहता है, सरकार, लेकिन उस नाव में तो छेद था। रामू की बात सुनकर जमींदार भी चिंतित हो जाता है। तभी उसकी परिवार वाले पूरा दिन मौज मस्ती करके वापस आ जाते हैं। उन्हें सकुशल देखकर जमींदार को चैन की सांस आती है। फिर अगले दिन जमींदार बाबूलाल को बुलाता है और कहता है, ये लो बाबूलाल, तुम्हारी मेहनत का पैसा। तुमने बहुत बढ़िया काम किया। मैं तुमसे बहुत खुश हूँ। पैसा गिनने के बाद बाबूलाल हैरान हो जाता है, क्योंकि वह पैसे ज़्यादा थे। वो ज़मींदार से कहता है, हुजूर, आपने मुझे गलती से ज़्यादा पैसे दे दिए हैं। ज़मींदार कहता है, नहीं बाबूलाल, ये मैंने तुम्हें गलती से नहीं दिए, ये तुम्हारी मेहनत का ही पैसा है, क्योंकि तुमने बहुत बड़ा काम किया है। तुमने इस नाव के छेद को ही नहीं भरा, इससे तुमने हमारी जान बचाई है, जिसके बारे में तुम्हें पता भी नहीं है। अगर तुम चाहते तो उसे ऐसे ही छोड़ सकते थे, पर तुमने बिल्कुल ऐसा नहीं किया और तुमने नाव के छेद को भरा, जिससे हमारी जान बच गई। इसके लिए मैं और मेरा परिवार आपके आभारी हैं बाबूलाल, तुम एक बहुत अच्छे इंसान हो। तुम्हारे ही कारण आज मेरा परिवार सुरक्षित बचा है। तो इंसान में ऐसे लोग बहुत कम होते हैं जो दूसरों के बारे में सोचते हैं। पैसा तो हर कोई कमा सकता है और सभी कमाते भी हैं, लेकिन ईमानदारी, वफादारी और दूसरे के बारे में सोचना बहुत कम लोग जानते हैं। उसके बाद में वह ज़मींदार प्रसन्न होकर उसको और बहुत सारे काम दिलवा देता है। थोड़े समय बाद यह बात राजा तक पहुंचती है। राजा उसको अपने राज दरबार में रख लेता है और अब वह गरीब बाबूलाल एक राज दरबारी बन जाता है। तो इस प्रकार हमें हमारे काम के प्रति वफादार रहना चाहिए, काम को मन लगा कर करना चाहिए, तभी हम सफल बन सकते हैं, क्योंकि कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता। जो भी हमारे पास काम है उसको मन लगा कर करना चाहिए तो हम बहुत आगे बढ़ सकते हैं। जो भी हम काम करते हैं उसका फल तो हमारा निश्चित ही मिलता है, लेकिन हमें अपनी ईमानदारी का परिचय ज़रूर देना चाहिए। आशा करती हूँ आपको यह कहानी पसंद आई होगी। यदि पसंद आई तो अपने फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।